हरियाना विधान सभा की बजट सत्र का पांच बात दीन खेव फिलहाल तक की जो कारवाखी की बात करें मुखे तौर पर किसानों को लेकर चर्चा हो रखी है फिलहाल कारवाखी में क्या कुछ चल रहा के सीधे आपको देखाएंगे चल लिकट से ज़्यादा इस्तमाल कर रही है तीन सो नवासी भी कम सकम दस साल की सजा और आजिवन कारवास तो मेरे हाउस से आगरे हैं जहां भी हो मनिश्टर जी सब सुन रहे हो इन धाराओं पर कंट्रोल करें और जो जाइज केस हो मेवाद में वो बनाये जाए धन्यवाद सुक्रिया हम से और अच यह जया आए ह update कैंद्ध अधर एक ब्जुण करण बशखार कर जाए हमारे से श्याभात के अंदर जो है के एक मरेकर साउव आप अदर डिए नहीं कुटन का एक तो तुमाहर पुलिछ देह हैं तो वहां से एकरचिας है और मेरे जो आज जो । बिजली के जो मकाने को आपर टार जा रही है। यो जिम्हिदान मगदूर में ऑखके academics इसका उतारण उनकि knit तारने घत ती। چुंकत आज हरे आज अदमी परसाना तो बिजली की जुप टार जारी। दोसरा जो जूंगी जू फ्रियाड़े हैं उनको मारे को एक स्यावाद के अंदर बहुत दिखता है बहुत परसानों बठे उनको प्लाट मिलने ची हैं दोसे मेरा जो जो होड की जो आज जो होड के बड़े परसान है जो होड के बारे मा ये तो जो होड की जो रूटे claiming बिचनी सी है जो जिम्रीदार को पानी मिल सका और उसको मतला का नकासी वोई सका जहोड की बड़ी समस्थ आज जो सड़का खराब रहे हैं दूसरा हमारा एक आज जो मारा लाडवा को रोड़ है जो वहाँ सुक्रमीर है वहाँ होडनी को नचीया जी तो वक्की एक मारा जो लाँ ब्राड जय ऴल्बर चैया यहर minder ऑं Hari को अक्की घृणर है एक वर्ली वाल का ह्वार जूड यह यी सिरेकारी शर्कार जगवी पूढ़ी मारे को जगह्ण दोई जा जी हूने हमँारी जो और लाँ यह किई प्रड़ी रोड के वहाँ है शर्वी बासा करते लाँ वहां और मारा जो हमारे जो आज जो बकड़ बोड़ के प्लाप बकड़ बोड़ जरनार रहां उनको अंपर जो जहां प्लाप हotal को पिलनी के जहां टपना एंकी उनको वही है जिए कराई जए जां वहें वहünf उनका जुर्ट बन्त है आप मारे जो आज एक और जो मरे जो पुड़की निसास जीट रोड़ा है जो मारा बहुत दिखता है बहुत एक्सिडेंट हो वहां बस्टेंट भी उत रही है बोट भी उत रही है सारा कुछ उद्धर है वहाँ कर फुरण चाप पैदर लिगने के पुर लग जा तो बहु है मेरी मांग बहुत अच्छ हए हुआ है दन्यवार ये पांच साज जो मारे श्याबत की जो निकस्टी है इसका बहुत अच्छा काम वहागा यह मारे मांग आई धिया तो मैं यह को करो ना मुद्धर के उसमारे जो जोड़की निकासिए दोलोग के सारे जो अमारे मुतियां तो अमारे रा更जय पार के जो वासटाइबा नडवी नहरा इसको आज हमारे जो लाका आज बहुत पर निच्चे चले गया इसके पास मतलब ये दद्दू पर नडवी करने मानना चीए जूरी क्योंकि हमारे जो जिम्हिदार मजदूर बहुत आज बहुत इसके उपर मतलब हमारा का जो आणनारी पीडिया हमारे इसका बेविस्चा ठीक होगा हमारा चोब बहुत निच्चे चले गया हर जिम्हिदार मजदूर खुसान की सब की मांगा भी दद्दू पर नडवी चलनी चीए यह मेरा वादा यह मतलब हमारा दद्दू पर नडवी का एक पूरा नी पूरे जम्ना नगर से लिएकार मांगा यह मतलब पूरे लाके की मांगा पूरे जीम्हिदार मुदूर की सब की मांगा नहीं तो मारा तो इस्ते होने कहा करने के कौने करतार हों में पर हुआ है अगया नाम होनी चीए उनका काक्राम होनी चीए दन्यबाद जो कुइन maiorniej आप गोगी जी आपके जो सिनर् लिडर है वो यह नहीं चाफे कह도 है क्य़ आपழे । एक ने 29 मिन्ट लिया एक ने 20 मिनिट लिया और 20 मिनिट कई सदस्यों ने लिया आपकी जो सीनियर लीडर है उपध है सर मेरा आप सिन्वेदन है कि ऐसे हलाद देखते हुए मेरा ख्याल लगता है परदेश वैदेश की अब बोलो बोलो आप मंदर साब उपध है सर मेरा आप से न्वेदन है यहां के ऐसे अलाद देखते हुए नहीं लगता भी देश या परदेश में कुछ सुधार आएगा न्वेदन मेरे यह है कि कम से कम यहां जो मंत्री मोध्या या विध्या की बैठे हैं इनकी समस्या का जुरूर हल करें हम यहां स्पीकर पर जुक कर बोलते हैं सामने बाड़े देखते हैं भी पतनी हमारी तर्प क्यों देखे रहे मेरा न्वेदन है कि एक तो इस माई की राड लंबी करवाई जाए जैसा कि पंजाब में कगज की हैं जी है ठीक है है कि अधिक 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 मेरे एक साथी देर राके दोलता जी वह दस मिंट बोल ले और जब ऐसे जुक कर बोल रहे थे जब बैठन लगे करें और कमर में दर्द हो गया है मने करें आप सीधे खड़े हो के बोला वाज आ रही है ठीक है अधिक है अधिक मेरा आप से के मैं दम से वह विधायक सभी विधायकों से अनुरोद है कि मेरे को कई बार आवाज आई अपना अपना फैसला सुनाते है कि मारे पास पंचैत की बहुत ज्यादा जमीन पड़ी है मेरा सभी विधायक और मंत्रियों से निवेदन है कि जितनी वी जमीन पंचैत के आपके पास वो हमें वन विबाग में दे हम आपको अच्छे पोदे और अच्छे फलदार पोदे लगा कर देंगे यह मेरा आप से निवेदन है उपए देख्समोध्या यहाँ पर सभी दलों के सभी सरकार से विधायक आए बैठे हैं और वो एक दूसरे पर इतनी उंगली उठाते हैं सक्की नगा से जब कोई सरकार जीतने वाली होती है उसमें दूसरी पार्टियों के वहाँ आ जाते हैं तो मेरा एक सुझाव है क्यों इस सरकार के उपर उंगली क्यों उठाते हैं कल भी उनने उनकी तरफ जाना है तो ऐसा ना ऐसे जगड़े ना करके अच्छा एक दूसरे के साथ अच्छा भीएव रखें ताकि और एक मेरा सबसे ज़्याद अन्वेदन है जी अदेक्स मोदे एक मेरा सबसे ज़्याद अन्वेदन है मारे यह पांस साथ अजाद विधायक है इनको बोलने का मोगा दिया जाए कई बार हम सोचते हैं कि हम एक ऐसे फस गे जैसे दो सराब्यों के बीच में एक सेठ फस गय जे एक बार जंग्में दो सराभी सराभ पी के चले गए। जंग्में पोण जेसे निससे सेर आ जी तो वह आप सेर की तो उन्हा परवाह नियुकरी आपसमें जगड़न लगए। एक कैरें एक सराभी की सराभी कारहा भी तो केन लगे भई बता सेर अंड़े देवा क्या। दूसरा बोले, नहीं बच्च्च्चे देवा है। उनस्षचा भई इसकी कही eğभ्य हो पिटेगा। दूसरे कहींङी युपिटेगा। तो नहीं लगे भई शेर Opportun есть जंगल का राजा है। उसकी मर्जी अंडे देवे अंडे देदा बच्चे देवे बच्चे देवे तो मारी पार्ती का खास ध्यान रख्या जाए तो तो सर फीक है धन्यवाद मेरा आप आपका चुटकला सुन लिया अब आप जो आपकी डिमांड्स है या जो भी बोला अपन ले डाउन के जो सबी गाओं में तलाब जो हैं तलाब सर और समझा दिया जी मारे विदायक होंगा द्यान रखे जो अजाद पार्टी के विदायक हैं मेरा एक निवेदन है जी सबी गाओं में सबी गाओं में जो तलाब थे उन पर या तो कब जो गया बैट जो बैट जो नन पर आप बैटो प्लीज आप मंत्री जी रहे हो पर ले आप बैटो आप बीच में ने आप बैट ये बैट आप बैट ये फिर सुनेंगे कैसे इल्यास जी बैटो आप सर मेरा दूसरा ही एक सुझाव है जी इतने भी गाउं में उनमें बहुत ज्यादा तलाव होते थे या तो उन पर कप जो गया यह वो मिटी से भर गए तो पानी की निकास्ची की बहुत दिक्कत है आप विधायकों की बजाए वहां के जो अपने अधिकारिया उनको अदेश जिस गावं में ओवर्फलो तलाब हैं, वो खुद ही जाकर उसका सर्वे करें, या फाइपॉंड बनाएं, या थ्री पॉंड बनाएं, मेरे या निवेदन गावं में पानी की निकास्टी की बहुत दिक्क्त है, इसका हल कराएं मेरे आपसे यह निवेदन, दल्युक जी, सु कि श्मत्यों के मुझे गुरू द्रोन नगरी की दंता ने अपना परती निदी चुना है अभारी हूं कि आपने मुझे बोलने का मुखा दिया चौद्वी हरियाना विधानसभा के प्रथम बजट शत्र में महा मही में राजयपाल जी के अधिवेशन का संवर्थन करता हूं अभी भाषन का संवर्थन करता हूं उपादेक्ष मुखद्या सरकार में वर्ष 2020 शुशाशन संकल्प वर्ष के रूप में मनाने का निरने किया है मेरा अपना मानने है कि एक बहुत सरहानी कदम है मानने है जिस नेता में अपना आत्म बल हो और स्ट्रॉंग वही नेता है शुशाशन की तरफ सोच सकता है तो मैं मानने मनहोर जी का अभारी हूं सादुवा देता हूं कि उन्होंने इस किसम के लिए शुशाशन की तरफ सोचा मानने कभी कलपना करते थे कि क्या कभी अपने राज्य में शुशाशन आएगा लेकिन अब लग रहा है क सम्वानित विधायक, निर्नायक ना बने, वो जज्जमेंटल ना बने, इस बात की गणना क्योंकि शुशाशन वर्ष संकल्प लिया जा रहा है, तो इस बात की निर्ने, दोजार इक्टीस में जबा फैबरी में बैठेंगे, तो उस से मैं जुरूर इसका निर्ना हो जाएग है, अगर उसका डिजिटलेशन करते हैं, तो जहां हम किसानों की सोच रहे हैं, कि किसानों की आमद भी आय डबल हो, लेकन अगर उसका रिकॉर्ड डिजिटलेशन हो जाता है, तो देखे, ये बहुत बड़ी उसकी मदद है, खली आय होने की बजाय साथ शाथ, अगर उसके एक बटन पे सब कुछ है वेलेबल है तो मैं समझता हूँ ये सरकार का बहुत बारी प्रोबकारी कदम रहेगा उन किसानों के लिए साथ में गाउं का लाल डोरा मुक्त होना अगर आप देखें तो सभी सम्वानित विधायक सामने बैठें वो कह रहे थे किसानों के लिए क्या किया क्या किया गाउं का लाल डोरा जो अबादी है गाउं में जो अबादी है और एक रवेन्यू स्टेट है अबादी के अंदर अगर देखें तो लगबग गाउं में किसान ही रहता है जब उसके पास एक शेलडी की कौपी होगी उसमें उसके हदुदर्बा होगा उसकी डैमेंशन्स होगी उसकी इस्ट और वेस्ट के अंदर उसकी भुजाय होगी तो उसकी प्रॉपर्टी का डिटर्मिनेशन हो जाएगा आज लाल डोरे के अंदर उनर्शिप नहीं होती जिसका कबज़ा होता है वो ही मालिक होता है उपादेश महुदे जब कभी कोई आदमी किसान अपना गाउं तो अपना घर तोड़के अबादी के अंदर घर तोड़के अगर कंस्ट्रक्शन करता है तो आप देखे के 70% मुकदमे उसमें शुरू हो जाते हैं क्योंकि ऑनर्शिप का तो उसका प्रूब होता है किसी भी मस्खरे ने ये परिवार का कोई भी आदमी मुकदमा डाल देता है तो ऑनर्शिप साबित करने में उसको 200 साल लग जाते है मानने महुदे अभी कुछ सामने सम्मानित विधायकों ने अखवार की कटिंग लेके कुछ बाते करनी शुरू करी थी मैं महीपाल ढांडा जी का जो उन्हें कहा कि सी यल्यू का खेल गुरू गराम में हुआ मैं अखवार की कटिंग ना लेके और मानने बतरा जी ने कुछ बाते कहीं जिसमें उन्हें कहा कि इंक्वारी होनी चाहिए मैं तो कहा रहा हूं इंक्वारी के बारे में पता नहीं क्या होगा उसका रजल्ट क्या आएगा हो सकता है उनको वापी जाना पड़े अपने शब्दों को वापिस लेना पड़े इंक्वारी के अंदर लेकिन मैं आपके शामने एक रामेश्वर वर्सी स्टेट अफरियाना ओनरेबल सुप्रीम कौट अफिंडिया की जज्जमेंट के बारे में दिखाना चाहता हूँ कि किस किसम से खेल हुआ वर्ड है आप गौर करिये फ्रोडलन ट्रांजेक्शन लेंड नोटिफाइड पर अक्विजिशन परचेज बाइ प्राइवेट बिल्डर आफ्टर डेट अव नोटिफिकेशन लेंड नोटिफिकेशन परसुदिद टू एंटर इंटर इंटर ट्राजंशन विद बिल्डर्स प्राइश रिशीवड ग्रेट अवाड़िड स्टेट गौर्वर्मेंट अराइवड इडिशीजन फोर विड्रॉल अव एक्विजिशन मौदे हुआ क्या कि शेक्शन चार लगा दिया गया स्टेट चार लेंड एक्विशन एक्टर लगा दिया गया और उन जमीदारों को प्रेशराइज किया गया और तुम्हारी जमीन एक्विएर होने जा रही है बहुत नॉमिनल डेट पर एक्विएर होने जा रही है और उसके बाद कुछ बिल्डर्स को छोड़ दिया गया उन बिल्डर्स ने उनको कहा कि शैक्षन चार हो रही है तुम जमीन हमें बेच दो उन्होंने उन जमीन को खरीद लिया और शैक्षन छे के बंदर बाद ने उस जमीन को रिलीज कर दिया गया और रिलीज करने के बाद उन्होंने वहाँ पर बहुत इन थाउजंड्स करोर्स के अंदर एक एक विल्डर से वहाँ पर कमाया मानने विद्धायक उपादेक्ष महदे जहां पर मैं एक जनपती निदी होने के नाते मेरा परम करतवे बनता है कि मैं अपने विद्धान सभा छेतर में हुए विकास कारों को सदन के पटल पर रखूँ साथ में उन समस्यों का भी हैं परस्तूत करूँ मैं एक ही मिनट और लूँगा कि एक पांच करोड रुपे की मानने मुख मंतरी जी ने योजना दी है कि सभी विधायक अपने अपने विद्धान सभा में डूइल्पमेंट के बारे में सोचें तो उसरे जो समाने होस्पिटल है वो बाश्यब और कॉंस्टेंशिय में आता सेक्टर दस एक अंदर तो मेरे गुड़गाओं के अंदर फिलाल चार से पांच साल कोई समाने नागरिक होस्पिटल नहीं है उसके लिए मैंने कहा है कि पांच जो मुबाइल होस्पिटल बनाया जाए लिकित में देदे हो एक मिनट लूँगा मैं और इसके साथ साथ मेरा कहना ये है कि जमिदारों का बहुत अधिक मौज़ा है जो लैंड एक्वायर हो गई लेकिन मौज़ा उनको नहीं मिल पा रहा है तो मेरा कहना ये आगरे ये है कि एसेस वीपी को कहा जाए कि उसमीन को अधिक से अधिक जल्दी जल्दी आॉक्शन करके उन्हों का मौज़ा रहा है लेकिन वहां पर मूल बूत सुविदा है नहीं मेरा मानने सदन से आगरे है कि उस नौसो मीटर के अंदर जो मूल बू और लगवाद 300 मीटर के अंदर तो ये ओन्डबल हाइकों कि नहीं दी जारी लेकिन या तो उनको व्यादा को विस्थापित कर दिया जा कहीं जोर तो जब तक विस्थापित ना किये जाए जब तक कम से कम मूल बूत सुविदा दी जाए एक एक छोटी से मेरी और है कि वित वन्तुरी वजट पेश करने जा रहे हैं उसे पहले अभिभाशन पर चर्चा का ये दौर जारी है